नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको बहुत ही खुबसूरत सा स्वेटर का डिजाइन बनाने के लिए बताऊंगी इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में देंगे बहुत खुबसूरत लगेगा तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे और पास दी गई घंटी को दबातीजे तो चलिए शुरू करते हैं पहले आप अपने सलाई पर अपने स्वेटर के अनुसार फंदा डाल लिजे फंदा आप बारा के मल्टि प्लस पे डालिए बारा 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 इस तरह मल्टि प्लस पे डालिए और पांच फंदा एक्स्ट्रा डाल दीजे फंदा डालने के बाद आप बौर्डर बना लिजे बौर्डर बनाने के बाद आप ये डिजाइन सुरू कीजे इसको हम सीधा के तरफ से शुरू करेंगे तो देखे सीधा के तरफ से पहला सल आई पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे धागा को आगे करेंगे और तीन फंदा उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन तीन फंदा उल्टा फिर धागा पीछे करेंगे और दो फंदा सीधा बनाएंगे एक दो दो फंदा सीधा फिर हम यहाँ पर दो फंदा का एक फंदा सीधा के तरब से करेंगे ऐसे देखे दो फंदा का एक फंदा फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर यहां एक जाली बनाएंगे और दो फंदा को ऐसे सीधा करके ऐसे दो फंदा का एक फंदा बना लेंगे फिर देखें दो फंदा सीधा एक दू दो फंदा सीधा तो देखें यहां हमारा 12 फंदा हो गया इसी 12 फंदा को हम पूरे सलाई में रिपीट करेंगे इसी 12 फंदा को पूरे सलाई में रिपीट करते जाएंगे तो अब हम जो एक्स्ट्रा फंदा रहेगा जब लास्ट हो जाएगा एक्स्ट्रा फंदा होगा तो धागा आगे करेंगे और तीन फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे और लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे तो यहां हमारा एक फूल कम्पलिट हुआ है इसी तरह से पूरे स्वेटर में फूल बनते जाएगा पूरे सलाई में फूल बन जाएगा तो हम पूरी सलाई बना लिये हैं अब उल्टा के तरब से उल्टा के तरब से देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा बनाएंगे हर बार हम सभी फंदा को उल्टा बुनेंगे तो उल्टा का फंदा हम हर बार उल्टा से बना लेंगे तो हम पूरी सलाई बना लेते हैं अब देखें तीसरा सलाई सीधा के तरब से पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे धागा को आगे करेंगे और तीन फंदा उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन तीन फंदा उल्टा फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा बनाएंगे और देखिए यहाँ पर दो फंदा का एक फंदा कर लेंगे ऐसे दो फंदा का एक फंदा यहाँ पर यह चेन बनते जाएगा अब यहाँ एक जाली बनाएंगे और तीन फंदा सीधा बनाएंगे एक दो तीन तीन फंदा सीधा बनाएंगे फिर यहां एक जाली बनाएंगे और दो फंदा को सीधा करके ऐसे एक फंदा बना लेंगे दो फंदा का एक फंदा फिर एक फंदा सीधा धागा आगे तीन फंदा उल्टा धागा पीछे लाश्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे अब देखे हम पूरी सलाई बना लिये हैं और उल्टा के तरब से पूरी सलाई उल्टा बना लेते हैं उल्टा के तरब से देखे पूरा सलाई उल्टा बना लिये हैं अब हम बनाएंगे पांचमी सलाई सीधा के तरब से तो सीधा के तरब से देखे पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे और धागा को आगे करेंगे तीन फंदा उल्टा धागा पीछे और इस बार देखे सीधा का फंदा हमको नहीं बनाना है तो सीधा दो फंदा का एक फंदा सीधा के तरब से कर लेंगे लाश्ट में ये कर लिए लाश्ट हो गया हमारा सीधा दो फंदा का एक फंदा फिर यहां एक जाली और पांच फंदा सीधा एक, दो, तीन, चार, पांच पांच फंदा सीधा फिर यहाँ एक जाली और इस दो फंदा को सीधा करके ऐसे एक फंदा बना लेंगे दो फंदा का फिर धागा आगे करेंगे तीन फंदा को उल्टा बना लेंगे एक दो तीन और लाश्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे तो देखिए हम यहाँ पर पांचमी सलाई बना लिये हैं और छटी सलाई हम उल्टा के तरब से पूरी सलाई उल्टा बना लेते हैं अब देखिए यहाँ पर हम छटा सलाई उल्टा के तरब से पूरी सलाई उल्टा बना लिये हैं अब हम 4 सलाई दोनों और से उल्टा बनाएंगे, सीधा के तरब से भी उल्टा बनाएंगे, और उल्टा के तरब से भी उल्टा बनाएंगे, तो हम 4 सलाई बना लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर हम 4 सलाई दोनों और से उल्टा बना लिये हैं, और इसी 10 सलाई को 6 और 4 10, 10 स आपको पूरे स्वेटर में रिपीट करते जाना है तो हम आपको थोड़ा सा रिपीट करके दिखाते हैं तो देखिए यहां पर हम थोड़ा सा रिपीट कर लिए हैं और पूरे स्वेटर में आपको इस तरह का डिजाइन दिखेगा तो दोस्तों आपको मेरा यह स्वेटर का कैसा लगा कॉमेंट करके बताएं अगर आपको मेरा ये स्वेटर का डिजाइन पसंद आया हो तो लाइक करें और धीर सारा सेयर करें पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू